हेलो बच्चों, मैं NEHA SAIN nav bharti परिवार में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे कक्षा 9 की पाठ्य पुस्तक हिंदी क्षितिज भाग 1 का पाठ 16, काव्य है यमराज की दिशा, जिसके लेखक, जिसके कवि हैं चंद्रकांत देवताले। बच्चों, इस कविता जो है यमराज की दिशा, इस कविता के अंदर कवि ने जो आजकल चारों ओर कलयुग में जो चारों ओर वातावरण छाया हुआ है, जिसमें भ्रष्टाचार है और लोगों का शोषण किया जा रहा है, जो उच्च वर्गीय लोग हैं वो निम्न वर्गीय के लोगों का शोषण कर रहे हैं, तो वो शोषण जो कवि की माँ थी उनकी माँ ने बताया था कि दक्षिण की जो दिशा होती है वो यमराज की दिशा होती है। किंतु आज जब लेखक की माँ उपस्थित नहीं है, वो मर चुकी है, उसके बाद में जो लेखक है, जो कवि है, उसे चारों ओर दक्षिण दिशा नज़र आती है, यमराज की दिशा नज़र आती है। क्यों? क्योंकि चारों ओर यमराज की तरह शोषण करने वाले, यमराज की तरह मृत्यु तक पहुँचाने वाले लोगों का जो आ, लोगों की संख्या है वो बढ़ती जा रही है। वो निम्न वर्ग के लोगों को इतना शोषित करते हैं कि वो उनकी ज़िंदगी तक को लील लेते हैं। तो चलिए हम कविता पढ़ते हैं आगे, यमराज की दिशा। पहले हम इनके कवि के बारे में जान लेते हैं, चंद्रकांत जी के बारे में। चंद्रकांत देवताले जी का जन्म सन 1936 में गांव जौलखेड़ा, जिला बैतूल, मध्य प्रदेश में हुआ था। इनकी जो उच्च शिक्षा है वो इंदौर से हुई और इन्होंने पीएचडी जो की थी वो सागर विश्वविद्यालय सागर से की थी। साठोत्तरी हिंदी कविता के प्रमुख हस्ताक्षर देवताले जी उच्च शिक्षा में अध्यापन कार्य से संबद्ध रहे। बच्चों, साठोत्तरी कविता क्या है? जो आधुनिक युग का जो काव्य वाला पार्ट था, यानी जो आधुनिक युग था। आधुनिक युग में मैंने आपको बताया पहले कि जैसे सबसे पहले भारतेंदु युग आया, उसके बाद में द्विवेदी युग आया, फिर छायावाद आया, फिर उसके बाद में प्रगतिवाद व प्रयोगवाद है, नई कविताएं हैं, साठोत्तरी कविताएं हैं, ऐसे अलग अलग भाग थे हमारे हिंदी साहित्य में आधुनिक युग के। तो उन्हीं युग में जो साठोत्तरी हिंदी कविता है उनके प्रमुख हस्ताक्षर यानी प्रमुख कवि कौन थे? देवताले जी थे। देवताले जी की जो प्रमुख रचनाएं हैं उनमें हड्डियों में छिपा ज्वर, दीवारों पर खून से लकड़बग्गा हंस रहा है, भूखंड तप रहा है, पत्थर की बेंच, इतनी पत्थर रोशनी, उजाड़ में संग्रहालय इत्यादि इनकी प्रमुख कृतियां हैं। देवताले जी अनेक पुरस्कारों से सम्मानित किए गए। उन्हें बहुत सारे पुरस्कार मिले जिनमें माखनलाल चतुर्वेदी पुरस्कार, मध्य प्रदेश शासन का शिखर सम्मान आदि थे। उनकी कविताओं के अनुवाद प्राय सभी भारतीय भाषाओं में और कई विदेशी भाषाओं में भी हुए, यानी इनकी जो रचनाएं, इनकी जो कविताएं, इनका अनुवाद भी हुआ है। ठीक है, अब जो कविताएं हम पढ़ रहे हैं उन कविताओं में उन्होंने क्या विषय लिया, किन विषयों के ऊपर उन्होंने कविताएं लिखी। देखो, देवताले की कविता की जड़ें गांव, कस्बों और निम्न मध्य वर्ग के जीवन में है। यानी उन्होंने जो अपनी कविताओं में वर्णन किया वो किसका वर्णन किया? गांव और कस्बों में जो शोषित वर्ग होते हैं, जैसे प्रेमचंद जी ने अपनी रचनाओं में शोषित वर्गों का, जो कि कृषक वर्ग थे मुख्यतः, उन वर्गों का बहुत अच्छी तरह से वर्णन किया। उनकी जो समस्या है उनका उन्होंने विस्तार से वर्णन किया है अपने जितनी भी रचनाएं उनके अंदर। जैसे गोदान देखो आप, उसे कृषक वर्ग जो था उसका पूरा का पूरा वर्णन उन्होंने अच्छी तरीके से कहा है, पढ़ा है, करा है, लिखा है कि कोई भी व्यक्ति उसे पढ़ करके आसानी से समझ सकता है कि उस वक्त जो कृषक वर्ग था उन्हें कितनी यातनाओं का सामना करना पड़ता था। तो उसमें मानव जीवन अपनी विविधता और विडंबनाओं के साथ उपस्थित हुआ है। यानी उन्होंने जो काव्य लिखा है, उन्होंने जो रचनाएं लिखी हैं, उसके अंदर मनुष्य जीवन की जितनी भी विविधताएं हैं और विडंबना यानी कि जो कठिनाई है उनको उपस्थित किया है। कवि में जहाँ व्यवस्था की कुरूपता के खिलाफ गुस्सा है, यानी इस व्यवस्था में, शासन व्यवस्था के अंदर जो शोषण हो रहा है, भ्रष्टाचार चल रहा है, उसके खिलाफ गुस्सा है कवि के अंदर, वही मानवीय प्रेम भाव भी है। और जहाँ व्यवस्था के खिलाफ उनके अंदर गुस्सा है, वही मानवीय प्रेम भी उनके अंदर भरा हुआ है। अपनी कविताओं में उन्होंने उस प्रेम को भी प्रदर्शित किया है। वे अपनी बात सीधे और मारक ढंग से कहता है, यानी वो बिना किसी आ, मतलब सरल भाषा में अपनी बातों को कहते हैं, घुमा फिरा करके बात नहीं करते, वो अपनी रचनाओं में सीधे सीधे शब्दों में वो व्यंग्य करते हैं। कविता की भाषा में अत्यंत पारदर्शिता और एक विरल संगीतात्मकता दिखाई देती है, यानी वो जो कहना चाहते हैं वो साफ उनकी कविताओं में दिखाई देता है। अच्छा, तो हम जो कविता पढ़ने जा रहे हैं यमराज की दिशा, इस कविता के अंदर कवि ने सभ्यता के विकास की खतरनाक दिशा की ओर इशारा करते हुए कहना चाह रहे हैं कि जीवन विरोधी ताकतें चारों तरफ फैलती जा रही हैं। जीवन के दुख दर्द के बीच जीती माँ अपशकुन के रूप में जिस भय की चर्चा करती थी, अब वह सिर्फ दक्षिण दिशा में ही नहीं सर्वव्यापक है। यानी कवि की जो माँ है उनका कहना था कि दक्षिण दिशा की ओर यमराज का वास होता है, इसलिए वहाँ पैर करके नहीं सोने चाहिए। किंतु वर्तमान स्थिति में जो कवि है वो माँ की दी हुई याद को याद करता है और कहता है कि जो दक्षिण दिशा है अब वो केवल वही यमराज की दिशा नहीं अपितु चारों दिशाएं यमराज की दिशाएं हो गई हैं। सभी तरफ फैलते विध्वंस, हिंसा और मृत्यु के चिन्हों की ओर इंगित करके कवि इस चुनौती के सामने खड़ा होने का मौन आह्वान करता है। यानी वो जो शोषण शो, जो शोषण करने वाला वर्ग है उसके खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए वो आह्वान कर रहा है। चलिए पढ़ते हैं। माँ की ईश्वर से मुलाकात हुई या नहीं कहना मुश्किल है, पर वह जताती थी जैसे ईश्वर से उसकी बातचीत होती रहती है। कवि जब छोटे थे तब उनकी माँ उनसे कहती थी कि मेरी जो मुलाकात है यानी मेरी जो भेंट है वो ईश्वर से होती रहती है, लेकिन ये कहना मुश्किल है कि वो सच में ऐसा होता था या नहीं होता था। कवि श्योर नहीं है, कवि पूरी तरीके से ये नहीं बता सकता है कि उसकी माँ की मुलाकात सच में भगवान से हुई थी या नहीं हुई थी, लेकिन वो ऐसा जताती थी कि ईश्वर से उसकी बातचीत होती रहती है और उससे प्राप्त सलाहों के अनुसार जिंदगी जीने और दुख बर्दाश्त करने के रास्ते खोज लेती है। और जो सलाह ईश्वर से उन्हें प्राप्त होती, उन्हें यानी उन कवि की जो माँ है उन्हें जो सलाह ईश्वर से प्राप्त होती थी उसी के अनुसार वो ज़िंदगी जीने का सलीका सीखती थी। उन्हें सुख होता था वो सुख के अनुसार जीती थी, जीवन व्यतीत करती थी, उन्हें दुख होता था तो वो दुख के अनुसार जीवन व्यतीत करती थी। यानी वो जैसी भी परिस्थिति थी होती थी उस परिस्थिति के अनुसार अपना जीवन व्यतीत करना सीख जाती थी।
फिर माँ ने एक बार मुझसे कहा था कि दक्षिण की तरफ पैर करके मत सोना, वह मृत्यु की दिशा है। अब कवि जब छोटे थे तो उनकी माँ ने उनसे एक बार उनसे ये मशवरा किया था, उन्हें ये सलाह दी थी कि कभी भी दक्षिण दिशा की तरफ पैर करके मत सोना। क्यों? क्योंकि वह मृत्यु की दिशा है। और मृत्यु की दिशा क्यों है? और यमराज को क्रुद्ध करना बुद्धिमानी की बात नहीं कि यदि आप दक्षिण में पैर करके सोओगे तो वहाँ जो निवास करते हैं यमराज, वो गुस्से हो जाएंगे, क्रोधित हो जाएंगे और उनको क्रोधित करना अच्छी बात नहीं होती है, क्योंकि वो मृत्यु के देवता हैं और अगर उन्हें क्रोधित कर दिया तो वो मृत्यु के घाट पहुंचा देते हैं। तब मैं छोटा था और मैंने यमराज के घर का पता पूछा था। उसने बताया था तुम जहाँ भी हो वहाँ से हमेशा दक्षिण में। जब कवि छोटे थे तो उन्होंने एक बार माँ से पूछा था कि माँ मुझे यमराज के घर का तो बताओ कि वो कहाँ रहता है, आपने दक्षिण दिशा तो बताया लेकिन वो दक्षिण है किस तरफ? तो माँ ने उनसे कहा था कि तुम जहाँ भी हो वहाँ से हमेशा दक्षिण में, यानी आप जहाँ पर भी हो इस समय, जहाँ पर भी आपकी पोजीशन है, जहाँ पर भी आपकी स्थिति है, उससे दक्षिण दिशा की ओर, यानी तुम अगर पूर्व में खड़े हो तो पूर्व से दक्षिण कहाँ पड़ता है, पश्चिम में खड़े हो तो पश्चिम से दक्षिण दिशा कौन सी पड़ती है, कहीं भी आप खड़े हो, कहीं भी आप बैठे हो, उसी स्थान से दक्षिण की ओर ध्यान देना, वही हमेशा किसकी दिशा होती है, यमराज की दिशा होती है। माँ कवि, कवि की जो माँ थी उन्होंने ये बताया था कि जहाँ भी तुम हो वहाँ से हमेशा दक्षिण में यमराज का वास होता है। नेक्स्ट देखिए, माँ की समझाइश के बाद दक्षिण दिशा में पैर करके मैं कभी नहीं सोया। जब माँ ने कवि को ये बताया कि दक्षिण दिशा में यमराज का वास है, तो माँ के समझाने के बाद में कवि ने कभी भी दक्षिण दिशा में पैर करके शयन नहीं किया, वो कभी भी दक्षिण दिशा में पैर करके नहीं सोए। और इससे इतना फ़ायदा ज़रूर हुआ, दक्षिण दिशा पहचानने में मुझे कभी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ा। और जब माँ की समझाइश पे उन्हें ऐसा कर, ऐसा उन्होंने किया तो उन्हें इतना ज़रूर फ़ायदा हुआ, मतलब उन्हें इस चीज़ का फ़ायदा मिला, इस चीज़ की उन्हें लाभ हुआ कि उन्हें दक्षिण दिशा पहचानने में कभी किसी मुसीबत का, किसी मुश्किल का, कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ा। मैं दक्षिण में दूर दूर तक गया और मुझे हमेशा माँ याद आई। दक्षिण को लांघ लेना संभव नहीं था, होता छोर तक पहुंच पाना तो यमराज का घर देख लेता। अब कवि यहाँ पर क्या वर्णन कर रहा है कि जब माँ ने उन्हें बताया कि दक्षिण में कौन है, यमराज का वास है। जब माँ उनकी एक्सपायर हो जाती है, उनकी माँ का माँ की मृत्यु हो जाती है, तो उसके बाद में भी उन्हें ये बात याद रहती है। तो वो क्या कह रहे हैं यहाँ पर कि मैं दक्षिण में दूर दूर तक गया, यानी दक्षिण दिशा की ओर वो बहुत दूर तक जाया है, बहुत दूर तक उन्होंने यात्राएं की, लेकिन उन्हें वहाँ माँ की हमेशा याद आती रही। लेकिन उन्होंने दक्षिण को लांघ पाना कभी भी संभव नहीं हो पाया, यानी कि वो दक्षिण दिशा में जहाँ भी गए वो दिशा कभी समाप्ति नहीं होती थी।
होता छोर तक पहुंच पाना, वो जैसे ही छोर तक यानी जैसे ही किनारे तक पहुंच पाते, दक्षिण दिशा के अंतिम छोर तक पहुंच पाते तो यमराज का घर देख लेते। उनके मन की ये इच्छा है कि वो यमराज की दिशा को देखें और उसको महसूस करें, यानी दक्षिण दिशा में जो यमराज का वास है उसे वो देखना चाहते हैं, लेकिन वो ऐसा नहीं हो पाया, वो ऐसा नहीं कर पाए। पर आज जिधर भी पैर करके सो वही दक्षिण दिशा हो जाती है। अब यहाँ पर कवि व्यंग्य कर रहा है कि आज जहाँ भी पैर करके सोओगे वहाँ दक्षिण दिशा नजर आती है, यानी आजकल का जो वातावरण है, कलयुग में जो परिवेश है, वहाँ पर कहीं पे भी मंदिर बना दिए जाते हैं, कहीं पर भी मस्जिद बना दिए जाते हैं, कहीं पर भी गिरजाघर, चर्च कहीं पर भी बना दिए जाते हैं। तो उनकी दिशाओं का आप कैसे ध्यान रखोगे, क्योंकि आपका जो शयन कक्ष होता है या आपका जो बिस्तर होते हैं वो कहीं किसी भी दिशा की ओर आप लगा सकते हो, वो आपकी कंडीशन पर, आपकी परिस्थिति के ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसको कैसे लगा रहे हो, ठीक है। तो कवि यही कह रहा है यहाँ पर कि आज जहाँ देखो, जिधर जिधर भी पैर करके सो वहीं दक्षिण दिशा हो जाती है। सभी दिशाओं में यमराज के आलीशान महल हैं और वे सभी में एक साथ अपनी दहकती आंखों सहित विराजते हैं। अब यहाँ पर कवि ने सीधा सीधा कटाक्ष किया है कि यमराज जो है वो आलीशान महलों में निवास करता है। अब बच्चों, आज का जो वर्ग है, आज की जो परिवेश है, आज की जो परिस्थिति है, उस परिस्थिति के अनुसार जो उच्च वर्गीय लोग हैं वो निम्न वर्ग का शोषण करके पैसे कमाते हैं और उन्हीं पैसों से आलीशान महल बनाते हैं। तो उन शोषण करने वाले लोगों को, जो उच्च वर्ग के लोग हैं, पूंजीपति जो लोग हैं, उनको यहाँ कवि ने यमराज की संज्ञा दी है और ये कहा है कि आज जो यमराज है, जो शोषण करने वाला व्यक्ति है, जो पूंजीपति वर्ग है, वो पूंजीपति वर्ग यमराज के समान आलीशान महलों में वास कर रहा है, निवास कर रहा है, जो कि चारों दिशाओं में देखने को मिलता है। और वे सभी में एक साथ अपनी दहकती आंखों सहित विराजता है, यानी वो शोषण करने वाले जो लोग हैं वो सभी यमराज के समान, जैसे यमराज की आंखें लाल लाल दहकती हैं, चमकती हैं, वैसे ही उन लोगों की आंखें भी एक साथ चमकती रहती है। क्यों? क्योंकि उनमें लालच भरा हुआ है, उनमें निम्न वर्ग का शोषण करने का जो शोषण करने की जो भावना है वो भरी हुई है। वो बस ये चाहते हैं कि हमारा हमारा जो घर है वो पैसों से भर जाए, बाकी निम्न वर्ग कुछ भी करे। आज की जो कंडीशन है, आज की जो परिस्थिति है, लॉकडाउन का जो क्रम चल रहा है, उस लॉकडाउन के अंदर भी आप जानते हो निम्न वर्ग को कितना दुख सहना पड़ा, कितनी कठिनाइयाँ सहनी पड़ी। किसी के पास भोजन नहीं था, किसी के पास रहने के लिए घर नहीं था, किराएदारों का शोषण किया गया, उनसे मन मन माफिक किराया वसूला गया था। तो सरकार ने उनको उनके लिए भी बहुत कुछ प्रयास किए, लेकिन वो जो प्रयास किए थे उनको सुविधा पहुंचाने के लिए वो प्रयास भी पूरे नहीं हो पाए। जो राशन सामग्री, राहत सामग्री उन लोगों तक पहुंचनी चाहिए थी, वो राशन सामग्री पहले जो उच्च वर्ग के लोग थे, जो जिनको ये कार्य सौंपा गया था, उन्होंने पहले अपना घर भरा, पहले उन्होंने अपनी अपनी परिस्थिति के अनुसार अपना पहले अपना मतलब पूरी तरीके से अपना सिचुएशन अपनी हैंडल की, पूरी तरह से अपना पेट भरा, उसके बाद में जो बचा कुचा था वो गरीब वर्ग तक, वो निम्न वर्ग तक पहुंचाया, ठीक है। तो यहाँ पर कवि यही कह रहा है कि चार चारों दिशाओं में, सभी दिशाओं में यमराज के आलीशान महल हैं और वे सभी में एक साथ अपनी दहकती आंखों सहित विराजते हैं, यानी उन सभी शोषण करने वाले लोगों में, लोगों का फायदा उठाने वाले लोगों में दहकती आंखों से, लाल लाल आंखों से चारों ओर विराज रहे हैं। माँ अब नहीं है और यम, और यमराज की दिशा भी अब वह नहीं रही जो माँ जानती थी। अब कवि यहाँ क्या कह रहा है कि माँ, उसकी माँ अब जीवित नहीं है, लेकिन जो वो कहती थी कि यमराज की दिशा दक्षिण दिशा है, वो यमराज आज चारों दिशाओं में फैल चुका है। अर्थात जो शोषण करने वाले व्यक्ति हैं, जो लोगों का फ़ायदा उठाने वाले व्यक्ति हैं, वो आज केवल दक्षिण दिशा में ही नहीं, वो यमराज की दक्षिण दिशा को छोड़ करके, यानी वो यमराज की दक्षिण दिशा के अलावा चारों ओर फैल गए हैं। वो दक्षिण दिशा ही अब मृत्यु की दिशा नहीं है, बल्कि उत्तर, दक्ष, उत्तर, पूरब, पश्चिम, ये तीनों दिशाएं भी दक्षिण के साथ साथ अब भ्रष्ट हो चुकी हैं। चारों ओर जो है क्या फैल गया है, भ्रष्टाचार फैल गया है, चारों ओर कुरीतियाँ फैल गई हैं, जो कि मनुष्य की, जो निम्न वर्ग के लोग हैं, जो छोटे छोटे लोग हैं, जिनका शोषण करने वाले जो पूंजीपति वर्ग हैं, वो उनका शोषण कर रहे हैं और अपने घरों को भर रहे हैं। अच्छा बच्चों, तो ये थी हमारी कविता यमराज की दिशा, आपकी पाठ्यपुस्तक क्षितिज भाग एक का पाठ सोलह। फिर मिलेंगे आपसे नए वीडियो में नए पाठ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।